धर्म त्रिकोण की पूर्ति, धर्म त्रिकोण की पूर्ति, सुख संपत्ति की उपलब्धि। विचार ऐसे रखो कि आपके विचारों पर भी किसी को विचार करना पड़े। चंद्रदेव की जल तत्व की अत्यंत संवेदनशील राशि की को कर्क राशि कहा जाता है। पुनर्वसु नक्षत्र का एक चरण, पुष्य नक्षत्र के चार चरण और आश्लेषा नक्षत्र के चार चरण, ऐसे कुल नौ चरणों से कर्क राशि बनी है। अत्यंत संवेदनशील लोगों के राशि के रूप में कर्क राशि की विशेष पहचान है। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। सर्वप्रथम आपको अंग्रेजी नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। हम जनवरी 2023 महीने के राशिफल को समझ रहे हैं। उसमें आज हम कर्क राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का शास्त्रोक्त विश्लेषण करेंगे। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाले विशेष उपाय बताऊंगी। वीडियो अंत तक देखें। व्यक्तित्व व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना कर्क राशि के लिए अत्यंत सकारात्मक कहा जा सकता है। आपके भाग्येश गुरु महाराज भाग्य स्थान में विराजमान है। महत्वपूर्ण बात है कि वहां से उनकी दृष्टि आपके राशि पर, आपके पंचम स्थान पर है। कुल मिलाकर गुरु महाराज ने आपके लिए धर्म त्रिकोण पूर्ण किया है, जिस कारण आपका व्यक्तित्व अधिक समृद्ध होगा। धार्मिक, आध्यात्मिक चीजों की ओर आपका अधिक लगाव रहेगा। आप अपने कर्तव्यों को अधिक प्राथमिकता देंगे। उसी पद्धति से आपका व्यक्तित्व भी विकसित होने वाला है। इसीलिए आपने इस समय काल का पूरा उपयोग करना चाहिए। धन, परिवार, वाणी की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के लिए रवि देव महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि वे आपके धनेश हैं। उनका गोचर शत्रु राशि अर्थात मकर राशि से शुरू है। रवि और शनि एक दूसरे के आदर्श शत्रु माने जाते हैं। इस महीने के प्रथम पखवाड़े में रवि देव मकर राशि में रहेंगे और तेरह फरवरी को वे शनि देव की ही कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। रवि देव के यह दोनों गोचर आपके लिए कहीं न कहीं परेशानी का कारण बन सकते हैं, लेकिन महीने के दूसरे पखवाड़े में स्थिति अचानक रूप से बदल जाएगी। आपके लिए अप्रत्याशित रूप से धन लाभ के अवसर निर्माण होंगे। उसे हम सबसे महत्वपूर्ण योग कह सकते हैं। उसका लाभ उठाने के लिए आपको तैयार रहना है।
पराक्रम परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के लिए बुधदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके परिश्रम से इस महीने वे धनु राशि अर्थात आपके षष्ठ स्थान में विराजमान है। महत्वपूर्ण बात है कि बुधदेव वहाँ निर्बली अवस्था में है, लेकिन आपके परिश्रम स्थान पर गुरु महाराज की शुभ दृष्टि है और परिश्रमेश गुरु महाराज की ही धनु राशि में विराजमान है। कुल मिलाकर इस योग को देखा जाए तो कर्क जातक इस महीने बड़ा हार्डवर्क करेंगे और उसमें सफलता भी प्राप्त करेंगे। संक्षेप में यह महीना आपके लिए परिश्रम का रहेगा। वास्तु वाहन भूमि सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के लिए यह महीना अधिक लाभकारी कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि वास्तु या वाहन के शुभ योग इस महीने आपके लिए निर्माण नहीं होंगे। वैसे भी इन चीज़ों को रोज़ रोज़ नहीं लिया जाता, इसीलिए किसी भी प्रकार की जल्दबाजी न करते हुए शुभ काल की प्रतीक्षा करना आपके लिए आवश्यक रहेगा। ऐसी चीज़ें शुभ योग पर लेनी चाहिए, इसीलिए थोड़ी प्रतीक्षा करने की सलाह आपको दी जाती है। घर के नवीनीकरण के कार्य पर आपका खर्च हो सकता है। घर की सुख शांति थोड़ी भंग हो सकती है, लेकिन उस स्थिति का सामना करते हुए आपको आगे बढ़ते रहना है, क्योंकि आगे आपके लिए निश्चित रूप से शुभ काल निर्माण होने वाला है। शिक्षा, संतति, प्रेम विवाह, आयोजित विवाह की दृष्टि से विचार करें तो जो कर्क जातक इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रॉनिक क्षेत्र में पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए यह अवधि अत्यंत शुभ कहा जा सकता है। फार्मेसी क्षेत्र के विद्यार्थियों को बड़ी सफलता प्राप्त होगी। प्रेम विवाह या आयोजित विवाह के संदर्भ में थोड़ा सावध रहिए, क्योंकि उसके लिए यह समय कतई उचित कहा नहीं जा सकता। उचित जीवन साथी प्राप्त होने के योग इस महीने आपके लिए नहीं है, इसीलिए उस दृष्टि से थोड़ा सावधान रहे, यह सलाह दी जाती है।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना कर्क जातकों के लिए अत्यंत लाभकारी कहा जा सकता है। इस महीने आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। प्रतियोगिता में आप सफलता प्राप्त करने वाले हैं। शत्रुओं की गतिविधियां शुरू रहेगी, लेकिन उन्हें नज़रअंदाज करना आपके लिए उचित रहेगा। इस महीने कोर्ट कचहरी की तारीख हो तो अगली तारीख प्राप्त करना आपके लिए आवश्यक रहेगा, क्योंकि उस दृष्टि से यह महीना कतई उपयुक्त नहीं है। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लीजिए।
नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो नौकरी करने वालों जातकों के लिए यह महीना भाग्यवर्धक कहा जा सकता है। इस काल में आपका भाग्य अप्रत्याशित रूप से समृद्ध होगा। नौकरी में आपके लिए शुभ अवसर निर्माण होंगे, अच्छे प्रोजेक्ट आपको मिलेंगे। व्यावसायिक जातकों के लिए महीने का दूसरा पखवाड़ा धन लाभ का या अप्रत्याशित धन लाभ का भी हम कह सकते हैं। संक्षेप में नौकरी एवं व्यवसाय इन दोनों दृष्टियों से यह महीना आपके लिए अत्यंत लाभकारी रहेगा, उसका पूरा उपयोग कीजिए। विदेश में स्थित कर्क जातकों की दृष्टि से विचार करें तो उनके लिए भी यह महीना अत्यंत लाभकारी कहा जा सकता है। गत समय काल में आपने जो लगातार संघर्ष किया है, उस संघर्ष से उन्नति की ओर लेकर जाने वाला मार्ग आपको इस अवधि में प्राप्त होगा। लेकिन एक बात आपने मुख्य रूप से ध्यान में लेनी है कि आपके लिए शनिदेव की ढैया शुरू हो गई है। कर्क राशि के लिए यह ढैया अधिक परेशानी उत्पन्न करने वाली रहती है, इसीलिए आप वैसी मानसिकता बनाकर आगे बढ़ते रहे, यह सलाह दी जाती है। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो कर्क जातकों के लिए इस महीने कई शुभ संकेत निर्माण होने वाले हैं। विशेष रूप से भाग्येश का भाग्य स्थान में होना, इसे हम अत्यंत बड़ा शुभ संकेत कह सकते हैं। कर्क राशि के भाग्येश गुरु महाराज भाग्य स्थान में विराजमान है। जैसे हमें पता है कि गुरु महाराज को कुल तीन दृष्टियां होती है। उनकी अमृत दृष्टि आपकी राशि पर, परिश्रम स्थान पर और पंचम स्थान पर है, जिस कारण गुरु महाराज ने आपके लिए धर्म त्रिकोण पूर्ण किया है। उससे भी महत्वपूर्ण बात है कि धर्म त्रिकोण जल तत्व की राशि से पूर्ण हुआ है, उसे हम अत्यंत बड़ा शुभ संकेत कह सकते हैं। उसका पूरा लाभ उठाना चाहिए। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के कर्म स्थान में राहु और हर्षल यह दो पापग्रह विराजमान हैं। कुंडली का कर्म स्थान उपचय स्थान होता है और पाप ग्रहों को वह विशेष रूप से अच्छा लगता है। उस अनुसार राहु और हर्षल की स्थिति से आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस काल में आपके कर्म अत्यंत समृद्ध होने वाले हैं। आपके कर्मों की दिशा उचित रहेगी, उससे उचित लाभ प्राप्त होगा।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
लाभ की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के लिए महीने का दूसरा पखवाड़ा अत्यंत लाभकारी सिद्ध होगा, क्योंकि 15 फरवरी को आपके लाभेश शुक्रदेव भाग्य स्थान में प्रवेश कर उच्च अवस्था प्राप्त करेंगे। परिणाम स्वरूप आपके लिए अचानक अप्रत्याशित रूप से लाभ के भरपूर अवसर भाग्य द्वारा निर्माण होंगे। उनका पूरा उपयोग कीजिए ताकि आपको अधिकतम लाभ प्राप्त हो सके। व्यय खर्च की दृष्टि से विचार करें तो कर्क राशि के लिए खर्च के विभिन्न योग इस महीने निर्माण होंगे। विशेष रूप से यात्रा पर आपका खर्च होगा, कुछ खर्च हॉस्पिटल पर भी हो सकता है। महत्वपूर्ण बात है कि यात्रा पर होने वाले खर्च से आपको लाभ प्राप्त होगा या यात्रा आपके लिए लाभकारी रहेगी, इस बात को ध्यान में लीजिए। हर दिन हर किसी के लिए समान नहीं होता। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा है। उस अनुसार महीने के कुछ दिन सभी के लिए अत्यंत शुभ होते हैं तो कुछ दिन अशुभ, तनाव तथा संघर्ष से भरे होते हैं। इस अवधि में हम कैसा व्यवहार करते हैं, इससे हमारी सफलता निर्धारित होती है। उस दृष्टि से विचार करें तो कर्क जातकों के लिए 5, 15 और 23 फरवरी यह दिन शुभ रहेंगे। आपको प्रयास करना है कि इन दिनों में सबसे आवश्यक कामों को पूरा किया जाए। साथ ही 3, 13 और 21 यह दिन आपके लिए अशुभ रहेंगे, तो हो सकता है इन दिनों में आपका संघर्ष बढ़ेगा। इसीलिए आपको इन दिनों की उचित योजना बनानी होगी ताकि आपका मानसिक स्वास्थ्य बना रहे। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे और बड़ा परिणाम करने वाले उपायों को बताया गया है। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। फरवरी महीने के उपायों की दृष्टि से विचार करें तो शनि महाराज राशि परिवर्तन कर अपनी वायु तत्व की राशि में गए हैं, लेकिन राहु ग्रह मेष राशि में और केतु ग्रह तुला राशि में विराजमान है। इस स्थिति के अनुसार उपाय है कि आपके राशि के मंत्र का पठन 11 बार, राहु का मंत्र 4 बार और केतु का मंत्र 2 बार पठन करना है। लेकिन राशि के मंत्र का पठन सुबह और राहु केतु के मंत्र का पठन 11 से 12 के अंतराल में करना है। उस अनुसार कर्क राशि के लिए मंत्र बताए जाए तो सबसे पहले आपको अपनी राशि का मंत्र ओम श्राम श्रीम शौम सह चंद्राय नमः। उसके बाद राहु का मंत्र ओम भ्राम भ्रीम भ्रौम सह राहवे नमः। उस अंत में केतु का मंत्र ओम स्त्राम स्त्रीम स्त्रोम सह केतवे नमः।
इस पद्धति से आपको मंत्र का पठन करना है, उसके आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन राशि तक हर मासिक राशि के लिए यह महीना कैसा रहेगा, शनि परिवर्तन का आपके राशि पर होने वाला प्रभाव, 2023 आपके लिए कैसा, यह जानकारी देने के लिए हमने कुल 36 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। अपनी राशि के आप देखिए, दोस्तों को, रिश्तेदारों को उनके राशि के शेयर कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो जय ज्योतिष कमेंट करें। पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।